हेलो फेंस तो कैसे हैं आप लोग आई होब कि आप सब ठीक होएंगे आप लोग का सब लगते हैं हमारे से वीडियोग चैनल में जिसका नाम है मजदा आये टिक फेंस आज मैं आप लोगों के ऐसे ट्रिक के बारे में बताने वालो जो की आपके कैमरे से रिलेटेड है जी आँ फेंस आपका जो camera है वो कैसा है सस्ता phone अगर आपका होगा तो आप लोगों को भी पता है कि आपका back camera या selfie camera उतना अच्छा नहीं होता जितना महेंगे camera का होता है लेकिन आपका जो सस्ता phone है उसका भी camera आप बहुत ही ज़्यादा बेटर बना सकते हो जब आप उसे फोटो क्लिक करोगे कहीं पे अपलोड करोगे फेस्बुक पे इंस्टागराम पे या कहीं भी सोसल मीडिया पाप अपलोड करोगे ना तो कोई भी देखेगा तो चौक जाएगा वो बोलेगा भाई कितना कमाल का तुमने यहाँ पे फोटो अपलोड किया है कौन से मुबाईल से क्लिक किया है बहुत ही खुफ़जूरत फोटो आई है कुछ इस तरह से आपके कमेंट्स आएंगे मतलब इतना अच्छा फोटो आएगा ना जो कि आपके सस्ते फोन से भी इतना कमाल का फोटो आने वाला है तो अगर आप भी जानना चाते तो उसके लिए क्या करना तदा कुछ नहीं करना है बस एक छोटा सा काम कर देना तो फिस उसके लिए क्या करना पड़ेगा आप लोगों एक छोटी सी अप्लिकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा अपने फोन में जिसका मैं अपने डिस्क्रिप्सेन में लिंक दे दूँगा वहां साप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हो जब इस अप्लिकेशन को आप डाउनलोड कर लोगे अपने फोन में इससे ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ चीज तरह का इंटरफेस आएगा जैसे कि यहाँ पर मैं ओपन करके दिखा दू तो यहाँ पर मैंने ओपन किया तो थोड़ा सा वेट करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कैमरा और गैलरी दो आप्शन मिलेगा हमें कैमरे पर क्लिक करना है क्योंकि हमें यहाँ पर फोटो क्लिक करके दिखाना है आपको कि इसका कैमरा कैसा है तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही कैमरा ओपन हुआ तो आप देख सकते हो कितना कमाल कमाल का आपको खुद दिखेगा यहाँ पर आप देख सकते हो ज जिसे मैं यूज किया तब जाके मुझे पता चला तो इतनी clarity इतनी clean है ना भाई कि आप देखोगे तो बोलोगे कि यहाँ सरी application है बहुत ही फाड़ू application है जिसे आप यूज कर सकते हो देख सकते हो आप यहाँ पे कितना clean photo आएगा यहाँ पर जैसे example के लिए photo click कर लेते हैं प यहाँ पे आप gallery में जाओकर जाओगर जो आपने click किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह photo मेंने click किया तो आप इसे zoom करके देखोगे ना तो कितना clarity देखलो है यहाँ आप खुद ही देख सकते हो कितना clear photo आया और कितना वे ऐटरीं photo आया है और यहां से आप edit वागेर भी थोड़ा normal edit कर सकते हो, ज्यादा तो नहीं बोलूँगा लेकि normal edit यहाँ पे आप दे सकते हो, कुछ normal edit कर सकते हो, जैसे कि आप photo लेने के बाद यहाँ से आप कुछ normal edit कर सकते हो, दूसरी application में जाने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसके बाद यहाँ से अगर आप edit करते हो, तो यहाँ पे आपको download option दिखता हो, तो यहाँ पे click करके आप क्या कर सकते हो, उसे save कर सकते हो, edit करने के बाद, तो I hope कि आप लोगों कोई वीडियो पसंद आए होगी, अगर वीडियो पसंद आए ना, तो like तो बनती है, like जरूर करना, और आप लोगों कोई कैसी लगी ना, comment box में comment करके भी बाता देना, तो वीडियो अच्छे लगी तो like और चैनल को भी subscribe तो कर देना यार, तो bye bye and take care मिलते है, next video में नए application है, नए trick के साथ,